हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं सुमन गुप्ता स्वागत करती हूँ मेरे और आपके अपने चैनल ब्राइडल makeup स्टूडियो पर। सो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं वाइट सेट आई शेप पर eye makeup kaise kare. देखिए दोस्तों, अलग अलग आई शेप होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट आई शेप पर हमें उसके अकॉर्डिंग makeup करना होता है, तभी हमारा makeup लुक अच्छा आता है और तभी हमारा eye makeup लुक भी अच्छा। देखिएगा, makeup किसे कहते हैं, अपने आप में सभी खूबसूरत होते हैं, बट जो भी हमारे फेस पे कमियां होती हैं उन्हें हम छुपा के अपने फीचर्स को इन्हेंस करना, उसी को makeup बोलते हैं। eye makeup हो या फेस शेप हो। ये वीडियो लाए हैं आपके लिए कि हम वाइट सेट आई शेप पर किस तरह से makeup करें। तो वाइट सेट आई शेप पर makeup करते समय हमें किन किन बातों को ध्यान में रखना होगा, और अगर आप इन्हें फॉलो करते हुए eyemakeup करते हैं तो आपका eyemakeup काफ़ी अच्छा होगा। सो बढ़ते हैं वीडियो में आगे। वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो काफ़ी यूजफुल है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सो दोस्तों, सबसे फर्स्ट काम हम करते हैं आईब्रोज को प्रेप करना। तो मैंने आपको पहले वीडियो में भी बताया है कि आपको आईब्रोज को कैसे प्रेप करना होगा, क्योंकि जैसे आप फेस makeup करते हो तो अपने फेस को प्रेप करते हो, उसी तरह से आपको eye makeup के टाइम पर आई में प्रेप करना जरूरी होता है। सबसे पहले अपने eyes पर प्राइमर लगाएंगे, अपने फेस के अकॉर्डिंग कंसीलर लेंगे या फिर आपके पास फाउंडेशन है तो आप वही लेंगे और उससे आप आई शेप करेंगे। इसके बाद आप पूरे आईलिड पर बेस करेंगे इस तरह से। अगर आपके पास ब्रश है तो आप ब्रश से करें, नहीं तो आप ब्लेंडर से भी कर सकते हैं। गाइज, अगर आप makeup करने जाओगे तो अगर आपको आई शेप के बारे में नहीं पता है या फेस शेप के बारे में नहीं पता है तो आप अच्छा makeup नहीं कर पाएंगे। सो, दोस्तों, सबसे पहले तो हमें समझना होगा कि वाइट सेट eyes होती कैसे है। सो, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो आइडियल फेस शेप होती है वो होती है आलमंड, जो बादामी आंखें होती हैं, आपने सुना होगा। आलमंड आई शेप जो होती है वो बिल्कुल परफेक्ट आइडियल आई शेप होती है। जैसे कि आपका face shape oval face shape perfect face shape माना जाता है, उसी तरह से अगर हम बात करें आई शेप में तो almond eye shape perfect eye shape है। जब भी हम eyemakeup करते हैं तो हम उन आई शेप के अकॉर्डिंग makeup करते हैं, उस आई शेप को हम फॉलो करते हैं ताकि हमारा आई शेप बिल्कुल आलमंड की तरह हो, फिर वो चाहे कोई भी आई शेप हो। सो हम makeup से अपने eyes को एक शेप देते हैं, इस तरह का इल्यूजन क्रिएट करते हैं ताकि हमारा आई शेप उस तरह से दिखे। सो हम आपको बताते हैं कि हमें वाइड सेट आई शेप को किस तरह से makeup करना होगा। सो हम आपको पहले बताते हैं कि हमारा वाइड सेट आई शेप होता कैसे है। वाइड सेट आई शेप में दूरी बहुत होती है। ये जो हमारे आईब्रोज होते हैं इनके बीच में काफी दूरी होती है, इसके बीच में हमें एक eyes और मिल सकती है, इतनी दूरी होती है हमारे वाइड सेट आई शेप में। जैसे कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि क्लोज शेप आई शेप होती है, जो हमारी ये आईब्रोज है वो पास में होती है बिल्कुल, और जो हमारी वाइड सेट eyes होती है वो काफी दूर होती है। उनमें इतना ज्यादा स्पेस होता है कि हम बीच में एक eyes कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें इसमें क्या देखना है, क्योंकि वाइड सेट eyes में जो दूरी होती है उन्हें एनहेंस करने के लिए हमें सबसे पहले आईब्रोज से ही स्टार्ट करना होगा। जैसे कि आप आईब्रोज कर रहे हैं तो आपको इस तरह से आईब्रोज को और थोड़ा करीब से लाएंगे ताकि ये जो स्पेस है वो कम हो जाए। अभी आप सोच रहे होंगे कि मैं आईब्रोज को और आगे से क्यों फील कर रही हूँ। सो दोस्तों, इसका मेन रीज़न यही होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसमें स्पेस बहुत ज़्यादा होता है, तो इसके इसीलिए हमें आईब्रोज को थोड़ा और पास लाके इसे फील करना होगा ताकि जो यहाँ बीच में स्पेस होती है ना वो थोड़ा कम हो सके। सो इस तरह से आप आईब्रोज फील करेंगे। जो भी वाइट सेट आई शेप वाले हैं मैं उन्हें सजेस्ट करूंगी कि वो थ्रेडिंग बनवाने के टाइम यहाँ जो ये इनर कॉर्नर होता है यहाँ का हेयर वो बिल्कुल भी रिमूव ना करवाएं, स्पेस और भी ज़्यादा बढ़ जाएंगे, इससे आपका I look बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। देखिए, अगर आप यहाँ का हेयर नहीं रिमूव कराएंगे तो आपके जो ये हेयर हैं वो थोड़ा नज़दीक नजर आएंगे, जिससे भी आपके ये जो स्पेस है वो कम दिखेंगे। सो, आप इस तरह से आईब्रोज को स्टॉक देते हुए फील करेंगे। सो, आपको स्टॉक किससे देना है, जो तीन पिन वाले आते हैं ना, माइक्रो पिन, जो तीन पिन होते हैं उसमें, अभी मेरे पास वो अवेलेबल नहीं है तो मैं आपको नहीं दिखा सकती, बट अगर आपके पास नहीं है तो आप इससे भी अच्छे से काम कर सकते हैं, या फिर आपके पास आईलाइनर हो तो उससे परफेक्ट कर सकते हैं। बिल्कुल छोटे छोटे आपको स्टॉक देने हैं और इस तरह से आपको आईब्रोज फील करने होंगे होगा बिल्कुल इक्वल दिखे जो इस तरह से। अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो आपसे नहीं हो पा रहा है तो आप एक लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं इस तरह से, बाद में आप उसे रिमूव कर दें। इस तरह से आप लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं, ऊपर से भी बिल्कुल इक्वल होना चाहिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आए।
सो इस तरह से आपको स्टॉक देते हुए आईब्रोज को फील करना होगा, जिससे वो बिल्कुल नेचुरल दिखे। आपको एकदम नेचुरल दिखाना होगा, तभी आपका आई makeup अच्छा दिखेगा। नेक्स्ट आप क्या करेंगे, जो भी आपने आईब्रो फील किया है अभी, जो भी आपने स्टॉक क्रिएट किए हैं, अगर वो जो एक्स्ट्रा निकल आते हैं तो आप उसे इस तरह से क्लीन कर दें। मैं यहाँ कंसीलर लेके कंसीलर ब्रश से इसे क्लीन करके शेप दे रही हूँ। आप इस तरह से क्लीन कर लें। आपको समझ में आ रहा होगा। अगर फिर भी आपको नहीं समझ में आ रहा है कुछ भी तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगी और कोशिश करूंगी कि आपको वीडियो बना के समझा पाऊँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है। सो इसी तरह से आपको प्रॉपर ऊपर की तरफ भी फीलिंग कर देनी है। सो गाइस, मैं आपको जो भी बता रही हूँ, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा कि मैं आपको क्या बता रही हूँ और आपको किस तरह से eye makeup करना होगा। सो, जब भी आप किसी क्लाइंट पे वर्क करेंगे तो आपको बिल्कुल फिनिशिंग से वर्क करना होगा। इस तरह से प्रॉपर क्लीन कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पहले स्पेस ज़्यादा था, अभी कम हो गया है। सो, हम इस तरह से आईब्रोज को बढ़ाएंगे। सो, ये हमारा फर्स्ट स्टेप है। नेक्स्ट हमें क्या करना है गाइस, अगर हम वाइड सेट आई शेप पर makeup कर रहे हैं तो अगर हम इनर कॉर्नर से स्टार्ट करेंगे तो हमें डार्क आई शैडो चाहिए, बट मैं यहाँ आउटर कॉर्नर से स्टार्ट कर रही हूँ तो मैं यहाँ पे न्यूट्रल कलर लूंगी। न्यूट्रल कलर बोले तो मैं यहाँ पे लाइट ब्राउन ले रही हूँ। मैं इसे यहाँ पे इस तरह से अप्लाई करूंगी। इसके बाद मैं इसे इस तरह से क्रीज लाइन जो होती है हमारी, इसके ऊपर से ले जाएंगे हम। जो हमारी क्रीज लाइन होती है इसके ऊपर से हमें ले जाना होगा। सो गाइस, हम इससे ऊपर ले जाएंगे इस तरह से और इसी तरह से हम इसे ब्लेंड करेंगे। सो गाइस, क्रीज लाइन आपको पता होगा, जहां से हमारी आई फोल्ड होती है वो हमारी क्रीज लाइन होती है। तो मैं यहाँ आप देख सकते हैं क्रीज लाइन के ऊपर से कलर ले गई हूँ। प्लेसमेंट को आपको ध्यान देना होगा कि आपको कलर कहाँ पे रखना है। सो, मैं यहाँ जो लाइट ब्राउन ली हूँ इसे मैं इस तरह से ऊपर की तरफ ब्लेंड करूँगी। आप चाहें तो मीडियम ब्राउन भी ले सकते हैं, मैंने यहाँ पे लाइट ब्राउन लिया है। अभी जो ये हमारा इनर कॉर्नर है, अभी मैं यहाँ पे क्या करूँगी, यहाँ पे मैं लूँगी dark brown colour. So guys, मैं ये जो डार्क ब्राउन है इसे मैं इनर कॉर्नर पर रखूंगी। गाइस, आप कभी भी वाइड सेट आई शेप पर makeup करें तो आप एक बात हमेशा ध्यान रखें कि आपको जो डार्क कलर लेना है वो आपको इनर कॉर्नर पे रखना है और जो आपके लाइट कलर होंगे वो आउटर कॉर्नर पे होंगे। सो, हमें इसे इस तरह से इसलिए करना है क्योंकि हमें जो भी यहाँ पे स्पेस मिल रहे हैं, हमारे जो eyes के बीच में जो भी स्पेस है उन्हें हमें और नज़दीक दिखाना है। तो इसलिए मैं यहाँ पे इनर कॉर्नर पर डार्क ब्राउन यूज कर रही हूँ। तो दोस्तों, हमें इस तरह का इल्यूजन क्रिएट करना होगा कि ये जो दोनों eyes शेप हैं वो थोड़ा क्लोज नजर आए, यानी कि पास नजर आए। तो आपको क्या करना है, इस तरह से आप डार्क ब्राउन इनर कॉर्नर पर ब्लेंड करेंगे। सो, आप देख सकते हैं मैं किस तरह से ब्लेंड कर रही हूँ। तो आपको इस तरह से बाहर की तरफ इसे ब्लेंड करना है। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे आउटर कॉर्नर पे लाइट ब्राउन यूज की हूँ और यहाँ पे डार्क ब्राउन यूज की हूँ। सो गाइस, इस तरह से आपको ब्लेंड करना होगा। ब्लेंडिंग मोस्ट इम्पॉर्टेंट होता है, नहीं होगी। सो, अभी हम मिड में क्या लेंगे, क्योंकि मैंने यहाँ इनर कॉर्नर पे डार्क कलर यूज किया है और आउटर पे मीडियम यूज किया है, तो हम यहाँ मिड में क्या यूज करना है। सो गाइस, अगर आप चाहें तो यहाँ पे सिमर यूज कर सकते हैं, या आपके पास मेटालिक है, या फिर आप ग्लिटर यूज करना चाहते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। सो, मैं यहाँ पे अभी इस तरह का सिमर यूज कर रही हूँ। इस तरह से मैं यहाँ पे सिमर यूज कर रही हूँ। जो भी कलर आप यहाँ पे डिपॉजिट किए हैं उसके साथ आपको इसे अच्छे से ब्लेंड करना होगा ताकि आपके कलर अलग अलग से ना लगें। सो मैं यहाँ पे सिमर को ब्लेंड कर दूंगी कलर के साथ। आपको प्रॉपरली ब्लेंड करना होगा। ध्यान रखिए कि कोई भी हार्श लाइन आपको यहाँ पे ना नजर आए। Then आपको क्या करना है, हाइलाइटर लेना है। आप ब्राउ बोन को हाईलाइट करेंगे इस तरह से। आपको लेना है जो आपने यहाँ इनर कॉर्नर पे लाइट कलर का ब्राउन यूज किया था वही कलर आपको लेना है और आपके आउटर कॉर्नर से लेके इनर कॉर्नर तक इस तरह से ब्लेंड करना होगा। इसके बाद आप लेंगे आईलाइनर। हम इनर कॉर्नर से इस तरह से लाइन क्रिएट करेंगे। दोस्तों आपको ध्यान देना होगा, इसे हमें विंग लाइनर नहीं लगाना है। इस आई शेप में विंग लाइनर हमें नहीं क्रिएट करना है। सो मैं इस तरह से एक लाइन क्रिएट कर रही हूँ। इसके बाद इसे हम स्मच कर देंगे इस तरह से। सो गाइस, आप देख सकते हैं ये eyes कितने पास आ गई है। सो, अगर मैं इसमें भी इसी तरह से makeup करूंगी तो दोनों eyes काफी क्लोज हो जाएंगी। तो आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है। इस तरह से अगर आप eye makeup करेंगे वाइट सेट पर तो आपका eye makeup काफी अच्छा आएगा। जरूरी बात दोस्तों कि आपको यहाँ इनर कॉर्नर पे हाईलाइट नहीं करना है। हाईलाइट करने से आपको यहाँ पे बचना है क्योंकि हमें दोनों eyes को क्लोज करना है। सो, इसीलिए मैं यहाँ पे डार्क कलर यूज की हूँ। अगर आप यहाँ पे हाईलाइट लगा देंगे तो ये दूर नजर आने लगेंगे। सो गाइस, अगर आपको किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूंगी। और जो भी आपको वीडियो चाहिए आप हमें पूछ सकते हैं, हम आपके लिए वीडियो जल्द से जल्द बनाएंगे। सो, इस तरह से आप eye makeup करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा eye makeup कितना अच्छा लग रहा है। सो, आप इसी ट्रिक को फॉलो करके वाइट सेट आई शेप पर makeup करेंगे तो आपका eye makeup काफी अच्छा आएगा। सो गाइस, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।